हम समझते हैं और पांच सपनों के साथ हमें आपको इसको explain भी करता है तो हमें यह समझने के जोड़त है कि दिमाग के अंदर जो deforementation होती है जैसे computer में होती है तो उसको sequence बनता है उसकी वैसे में सपने आते हैं और ये सपने हमें क्या-क्या बताते हैं इन सपनों की पूरी अनलसीस करना नां इन सपनों से ररिजल्ट करना और नंसापनाँ से क्योर करने के नाम और ड्रीम थेरपी रहां कि तोसले कि नाम हिए उर्गी कि वह ऊनौन से और नाम है और दुटर आधिगा रहे दिश haven आपकेँद्ध्रेभट कर दे कि dream therapy क्या होती है अब पहले हमें दो तीन चीज़ें समझनी है इसमें dream therapy क्या होती है यह हमारे को help कैसे करती है और इससे हम अपनी life में क्या-क्या changes कर सकते है सबसा पहला मेरा एक question है dream therapy के लिए हमें यह समझना पड़ेगा dreams क्या तो सबने क्या सबको आते हैं सबने इस दुनिया में सबको आते हैं सिवाये दो लोग में चोगे और आप कहेंगे दो लोग कौन से हैं एक वो जो नशे में सोगे आपने बहुत सारे pack डाल लिए अपने अंदर और सोगे आपका conscious mind वैसे ही due to drug down हो गया है तो इस वय से आपको पताई नहीं चलेगा सबना आएगा या नहीं आएगा आपको मैसूस हैं दूसरा option ये है कि जो आदमी मानलो हर एक आदमे के एक aist होती है उसी के हिसाब से वो सोता है और जो aist होती है उसके हिसाब चमानलो उसको साथ गंटे सोना है पर वो पांच गंटे ही सो रहा है तो conscious mind already tired position पे है और वो ऐसा breaking one point से नीचे काम कर रहा है तो वो अपने आप ही आपको बारबाद नीद में रखेगा और जैसे आप सोगे क्योंकि वो टायड है आप तुरन सो जागे उस cases में भी आपको सपना महसूस नहीं होते हैं यह दो चीजे हैं दो लोगों को सपने मैसूस नहीं पैंडा आते सभी को ही। लेकिन क्या होता है 95 % जो सफने है हम सुबह तक भूल जाते हैं और 5 % अगले दो तिन च・ और वो भी 5% में से एक आदा परसेंट ऐसा है जो काफी लंबे समय तक ही आते हैं तो यह प्रोसेस हो गया जिसके विए से तो क्या है हमें हमें हप करता है विल्कुल हप करता है इसके हम दो चीजे हैं कि अपने आते कैसे हैं पहले में यह एक्स्प्रेन करता हूं दूसरा कि यह क्या कोई additional power है हमारे पास जो हमारा subconscious mind हमें बताने की खुशिश कर रहा है through the dreams और dream therapy कहा है तो यह किस-किस के लिए अच्छा है जो students already इसमें प्रेक्टिस कर रहे हैं psychology field में उनके लिए यह वीडियो बहुत ही अच्छा है ताकि वो अपना knowledge को enhance कर सकते हैं दूसरा जो कोई अच्छा है देकर learn the dream therapy with us तीसरा जो लोग नॉर्मल कोई जो आप सब लोग हमारे सब्सक्राइबर हैं आप सब के लिए इसलिए अच्छा है क्योंकि आप यह understand कर सकते हो कि इस dream से हमें क्या सुमद रहे हैं तो आज में पांच common dream भी आपको बताने जाएं ऐसे common dream जो आ दूसरी तरफ चेंड कर सकते हैं तो आज आपको पांच dream बताने जा रहा हूं कि common dream दूसरा आज मैं आपको यह बताने जा रहा हूं कि dream therapy क्या होती हैं तीसरा यह dreams आते क्यों हैं तो हम आगे चलते हैं अपनी जर्नी पे और जर्नी पे चलने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा अगर आपने अभी तक हमारा जैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब करने और वो बेल बटन दूरूप बदाएं ताकि हमारी और आपकी connectivity बने क चलिए हम आगे चलते हैं यह understand करने के लिए कि सबने हमें आते क्यों तो इसका बड़ा simple example है जो हमें समझना है एक computer की language में क्योंकि computer दिमाग से ही निकली हुई छोड़ी सी चीज है computer एक छोटा काम करता है दिमाग बहुत बड़ा काम कुछता है एक word use क्यों होता है computer के language में जो इंजिरियर है computer की वच्चे तो समस्क्राइए इसे de-fragmentation de-fragmentation में आपके hard drive के space को adjust किया जाता है और उसी space के हिसाब से वो hard drive की life बढ़ जाती है वैसे ही जब हमें सपने आते हैं तो हमारा subconscious mind हमारे brain की अंदर जो record करने की चीज़ें को record करता है और record करने की वाली चीज़ों को कि करम वार किसे कहते हैं sequence से adjust करता है इस वरसे हमें सब और यह हम इस संसार में भगवान की बनाईवी सबसे स्ट्रॉंग मशीन है हमारे अंदर emotions है सब कुछ है हमारे अंदर brain है यह mind और brain शायद जानवरों में नहीं है वरना जानवर पर राज करते हैं वो हमकी जारा शक्तिशारी होते हैं तो हमें यह पता है कि जैसे earthquake आता है तो जानवर को पहले पता लग जाता है कि earthquake आने वाला ह वैसे ही हमें भी पता लग जाता है कि इन सपनों के द्वारा हमारे भविष्य में क्या होने का है है एनवर्टीफल साइंस बहुत बढ़ी साइंस है इसको आज हम समझते है और पांस सपनों के साथ हमें आपको इसको explain भी करता है तो हमें यह समझने की जोड़त है कि की analysis करना इन सपनों से result करना और इन सपनों से cure करने के नाम को dream therapy होते है dream therapy में आप इन सपनों को समझ के इन सपनों के हिसाब से क्यों आते हैं और उनका क्या क्या क्रेक्शन हो सकता है वो आप use करते हैं तो जो students हमसे सीख रहे हैं उनको मालूम है dream therapy कितनी useful है आपती life के जो मैंने कहा था common dream अभी तक आपको इस पता लग जाएगा dream therapy क्या है सपने हमें क्यों आते हैं और सपने हमें कैसे impact करते हैं यह आपको example से मैं समझा दूँगा तो पांच common example ले रहा हूं जिससे आपको यह पता लग जाएगा कि इन सपनों से क्या क्या होता है तो पहला example हम पहला dream लेके चलते हैं पहला dream क्या है being lost आप सपने में हो और आपको लग राग घूम हुए कहीं भी घूम हो सकते हो जंडल में पॉब्लीक में कहीं भी घूम हो गया और यह सपना आपको पारवार रग्वीट हो रहा है तो इसका क्या मतलब है को मलूम है मतलब है आप अपनी life में confused है आपको मालूम नहीं है कौन सी direction सही है और कौन सी direction सही नहीं है जैसे आप student है तो आपको यह नहीं पता लग रहा मेरे को science लेनी है मेरे को arts लेना मेरे को इंडिया पढ़ना मेरे को बाहर पढ़ना यह confusion है और अगर आप कहीं relationship में हैं तो आपको ही नहीं पता मेरे को इस लटकी के साथ relationship रखना है या इस लटके के साथ रखना है यह long term रहेगा, short term रहेगा इसके कोई fruitful result होंगे या नहीं होंगे और तीसरा आप professional है तो आपको यह problem है कि आपको मालूम नहीं है यह job मेरे को रखनी चाहिए या इस job को shift कर देना चाहिए यह company मेरे को रखनी चाहिए तो these kind of activity happens with you तो आपको इस तरह के dream आएंगे, आप lost हो जाएंगे और फिर कई वर सड़न आपकी नीन खुल जाएगी उठ जाएगे अरे क्या होगा और अगर नीन नहीं कुलेगी तो सुबह आपको फोड़ा सा मैसूस होगा कि क्या होगा और अगर हम इसको ignore कर देते हैं तो क्या होगा वो भी एक समझने की जूरत है, अगर हम इसको ignore कर देते हैं तो हमारे जो goals हमने life के बनाएगे, goal achievement वो बहुत tough हो जाएगे, हम उसको tough कर देंगे और हम अपने goal achievement आपको अगर आता है तो immediately आपको इस पर action ले लिगा जाएगे, ठीक है, अब दूसरे सबना आपको अगर आता आता सब्सक्राइब हो जाना है, आप अपनी कार में है तो खराब होगी, इसका पैंचर लेवा रहे है, कभी गाड़ी खराब होगी है, तो इसका क्या मतलब होगी, इसका बड़ा simple state मतलब है, जिस रास्ते पर आप चल रही है वो रास्ता आपको शूर रहे है, आपको रास चेंज कर लेना चाहिए, जैसे कोई बच्चा है, उसको कॉमर्स पढ़ रहा है, उसका इंटरस्ट नहीं है, लेकिन कॉमर्स में आगे जाके उसको उसको उसमें पर आने वाली है, तो सब कॉंश्यस आरड़ी उसको इंफॉर्म कर रहा है, कि no, you will take science, ठीक है, वो dream therapy में, को बता रहा है, सबना, और तीसरा, अगर आप जोब में हैं, तो कई बार क्या है, हम प्रेशर में ऐसी जोब जोइन कर लेते हैं, जो शायद हमारे professional qualification को शूट भी नहीं करती, तो आपको ये problem आ जाएगी उसमें, कि वो professional qualification को सूट नहीं कर रही, बड़ आप कर रहे हैं, त तो करियर में एक हडल करेंगे, और अगर हम इसको इग्नोर करते हैं, ऐसे सबना, जैसे अर्ठ को इक आता है, हम लोग को इग्नोर कर लेते हैं, क्योँ बहुआ रहे हैं, ऐसी बहुकरा हुआ लेकिन बाद में पता लगता हुँ, इसलिए बहुँआ था या कोई अर्च को कुछ ऐसी ट्रेस्ट नी होने वाले थी इस वज़से वो डॉग को ना खान तो आप अगर इसको इग्नोर करते हैं तो इसकी वज़े से आपको बिग लॉख सकते हैं बड़े कोई लॉख सकते हैं प्रोफेशनल में जोग जा सकती है आपका केरियर ब्लॉख हो सकता है रलेशन ड्रीम के ला ह कि जो है ड्रीम बे आ रहे हैं इस एड्रीम क्या हो सकता है फिलिंग इन एक्जाम, झांब स्कूल जा रहा है, आपका पैंट टूट गयाया अपको अखजाम नहीं दे पा रहे हैं तो चाम से पर आधको इkers चलता है और ऐसा आगर आपको हो रहा है तो क्यों हो रहा है? तो इसका वज़य यह है, आप अगर पेलिंग इन एक्जाम कर रहे हैं, तो जो काम आपका गोल है, आप उसके फोकस ही नहीं कर रहे हैं, आप करें और फोकस कर रहे हैं, डी फोकस हो गया आपका उनके से, और आप रेडी कर रहे हैं आपने आपको, कि मैं कि अपको ब्लेम किसी और को करता है। जैसे आपका एक्जाम में कोई अच्छे मार्स नहीं आएंगे क्योंकि आपने पढ़ाई नहीं करी तो हम यह बोलने वारे हैं। इस पार ना वह प्रोडॉक्स के अंकल आगे थे हमारे यहां तो इस वर से हम पढ़नी को हैं। यह रिलेशेंशिप में अरे यार मैंने बहुत दिया और मेरे काउंटर पार्टनर दी थे। जबकि उसकी कोई गलती नहीं है बढ़ आपका पूरा ब्लेम को उस पर चांस को गढ़ाई गया। और ऐसे ही प्रोफेशनली यार मैं तो बहुत अच्छा काम कर रहा था कि बहुत मेरा टिकने नहीं देता या मेरे कुलीक मेरे को टिकने नहीं हम कही ना कहीं शिप्ट करेंगे। समझ गयोंगे आप, तो यह एक प्रॉल्म है और इसको अगरम इग्नोर करते हैं, तो हम अपनी लाइप में, डीग्रोफर से हैं, हमारी ग्रोफ लेवल डाउन है, तो ऐसा नहीं कुछ है, अब हम आते हैं, नेक्ट पे, अन्यूर क्लियर, कभी-कभी हमें सपनों में जानवरो सटा लगता है, कुछता आया, उसने काट लिया, शेर आगया, बंजा मार दिया, तीस काइंट अफेक्टिविटी, और ये धीरे-धीरे बढ़ती है, तो ये फॉबेस्टिक मनाती है, बैसिकली, क्योंकि आपके जो इमोशन्स हैं, आपने बोल करते हैं, और उनमें फेक इम अंदर आपको पता है, तो आपके अंदर एक फेक अंदर एमोशन क्रेट हो गया, कि आप इसको छुबा रहे हैं, दबा रहे हैं, और ऐसे फेक की वज़े से आपकी हेल्च पर भी असर पड़ती है, बच्चा आ रहा है, वो क्लास में फिलो, मालोब पेपर जो होते हैं, एक प्रोफेशली आएगा, अगर आपके बॉसने कोई काम लिया है, आपने वो इग्नॉर करके घर बाटके कॉपी पी रहे हैं, तो दूरूर तो इसकाइंट आपके अंदर चेस्ट में रहेगा, और दिरे दिरे यह इतना बड़ा हो सकता है, कि हार्ट प्रोफेशली आएगा, टैक और कैंसर तक जाता है, तो इसकाइंट आपके जाता है, हमें यह फेक क्रिएशन नहीं करना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए, कि हम ट्रांस्परेंटली दूसरे को जो भी हमारे मन में बता रहे हैं, फेक ना रखे, हम आगे सकते हैं, अगले पॉइंट पे, इस इस दा पॉइंट, टॉकिंग तुए ड़ड़ परसे, हम लाइफ में कई बार उन लोगों से बात करते हैं, जिन लोगों से हमारा रिष्टा खतम है, जो लोग इस दुनिया में नहीं हैं, और उनसे हम एमोशन शेयर करते हैं, ऐसा काफी लोगों में आया हम लोगों के साथ ही बात करना, और लोगों से दर्श शेयर करना, कई बार खाली को दिखते हैं, हमें बड़ा कमफर्ट फील होता है, यह सारी एक्टिविटी करते हैं, तो ऐसी क्यों होती है, ऐसी इस रही होती है कि जो भी आप इन्वार्मेंट में रह रहे हैं, आप ऐसे लोगों के साथ रह रहे ह जिनके उपर आपको कोई श्वास नहीं, आपको लगता है इस फेक है, बड़ मेंको रहना पड़ रहा है, तो आप कोई भी एमोशन वहाँ एक्लीज नहीं करते हैं, आप सारे एमोशन गोड़न करके मैठे हैं, हर रिलेशन्शिप, टीचर आपके शूट है तो तीचर फेक और इस नहीं है, डिफरेंट अनल्जिस करने लगती हूँ, तो फेक हो जानते हूँ, और अगर ये फेक हो जाते हैं, तब हमें ऐसा लगता है, और ये क्या करता है? ये आपका इनाइटि लेवल को बढ़ा देता है, एक जए लेवल की हाई स्ट्रेश को बढ़ा को बढ़ा तो आज का जो वीडियो था यह आपको कैसा लगा यह हमें जुरूर बताए है कमेंट में और अगर यह आपको अच्छा लगा टो जुरूर लाइक करें शेर करें और हमारे चैनल पूर सबस्क्राइब करें है। आज हमने आपको बताया ड्रीम थेरपी क्या होती है और कैसे कैसे सपने हमारे को लाइक इपक्ट करते हैं इस बारे में कोई भी क्वैरी हो आपकी अवर ग्रेन अवर लाइफ में आप डालिए जल्दी हम नहीं वीडियो में मिलेंगे आप लोगों के साथ जब तक लिए नमस्क्राइब